नमस्कार दोस्तों, डी आर मैथ में आपका स्वागत है। आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो क्लास टेंथ के मैथ के एक्सरसाइज 12.2 का क्वेश्चन नंबर 12 है और चैप्टर का नाम है वृत्त से संबंधित क्षेत्रफल। तो यहाँ देखिए इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है। यहाँ देखिए क्वेश्चन में दिया गया है कि जहाज़ों को समुद्र के जलस्तर के नीचे स्थित चट्टानों की चेतावनी देने के लिए एक लाइट हाउस 80 डिग्री कोण वाले एक त्रिज्यखंड में 16.5 किलोमीटर की दूरी तक लाल रंग का प्रकाश फैलाता है। समुद्र के उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसमें जहाज़ों को चेतावनी दी जा सके। तो यहाँ देखिए क्वेश्चन बोला जा रहा है कि ये जो है एक लाइट हाउस है। ये क्या है? एक लाइट हाउस है, लाइट हाउस है। अब इसके बाद जो है इस लाइट हाउस में जो है एक लाइट लगा है जिसमें जो है प्रकाश निकलता है और ये जो है कितना दूर तक फैलता है। यहाँ देखिए इसका जो कोण है वो 80 डिग्री है और इसका जो डिस्टेंस है वो 16.5 किलोमीटर का है। अब देखिए ये लाइट हाउस जो है इसको चेतावनी दे रहा है कि आप जो है उधर मत जाइए, यहाँ पे एक चट्टान है। तो ये जहाज क्या करेगा, ये जो है उधर मुड़ जाएगा, अपना दिशा जो है उधर चेंज कर लेगा। अब देखिए क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि आप जो है उस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालिए या फिर उस प्रकाश रूपी त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालिए जहां तक जो है वो जहाज़ों को चेतावनी दे सकता है। तो ये जो है चट्टान यहाँ पर है और ये जो है इसको यहाँ तक, कित कहाँ तक, तो 80 डिग्री कोण और 16.5 किलोमीटर तक तक की दूरी तक वो चेतावनी दे रहा है। तो आपको जो है इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना होगा। तो चलिए इसको निकालते हैं। तो जो पहले क्वेश्चन में दिया गया इसको लिख लीजिए। हल दिया गया है कि दिया गया है कि त्रिज्यखंड त्रिज्यखंड रूपी प्रकाश की त्रिज्या कितना है, त्रिज्या कितना है, तो 16.5 किलोमीटर और इसका कोण कितना है, मतलब थीटा कितना है, तो 80 डिग्री का है। और हमें जो है उस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना है। तो त्रिज्यखंड रूपी प्रकाश का क्षेत्रफल क्या होगा, तो pi r square theta by तीन सौ साठ डिग्री। और यहाँ पर जो है पाई का मान कितना लेना है, तो क्वेश्चन में जो है दिया गया है 3.14, तो यहाँ पर जो है रख देते हैं 3.14 गुने आर का मान कितना लेना है, तो 16.5 किलोमीटर, 16.5 किलोमीटर का होल स्क्वायर गुने थीटा कितना है, तो 80 डिग्री बाय 360 डिग्री। अब देखिए यहाँ पर जो है जीरो से जीरो कट गया, ठीक डिग्री से डिग्री कट गया, चार दूनी आठ, चार नौ में छत्तीस। अब देखिए इसके बाद जो है क्या होगा, 3.14 गुने सोलह पॉइंट पाँच गुने सोलह पॉइंट पाँच गुने दो बट्टा नौ। अब देखिए यहाँ पर जो है दशमलव हटाते हैं तो कितना आएगा दस, यहाँ पर भी दशमलव हटाएंगे तो कितना आएगा दस, और यहाँ पर जो हटाएंगे तो कितना आएगा सौ गुने। अब देखिए इसके बाद जो जब इसको काटेंगे तो कितना आएगा तीन तिया नौ और तीन पंचे पंद्रह और तीन पंचे पंद्रह, और जब इसे इससे काटेंगे तो कितना आएगा पचपन। तो अब इसके बाद देखिए तीन सौ चौदह गुने पचपन गुने पचपन गुने दो बट्टा सौ गुने दस गुने दस, यहाँ देखिए दो पंचे दस और पाँच से जब इसको काटेंगे तो कितना आएगा ग्यारह। इसी तरह से जो है दो से जब इसको काटेंगे कितना आएगा एक सौ सत्तावन और ये जो कितना आएगा फाइव, दो पंचे दस और फिर इससे पाँच से जब काटेंगे तो कितना आएगा ग्यारह। अब देखिए इसके बाद क्या आता है तो एक सौ सत्तावन गुने ग्यारह गुने ग्यारह कितना होगा एक सौ इक्कीस बट्टा सौ। अब देखिए जब इसको गुना करेंगे तो देखिए कितना आता है तो एक सौ नवासी नौ सात बट्टा सौ। अब जो है इसको हम लिख सकते हैं एक सौ नवासी पॉइंट नौ सात किलोमीटर स्क्वायर। तो ये जो है किसका क्षेत्रफल आ गया, तो इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आ गया। किसका आ गया, तो इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आ गया जो प्रकाश के रूप में है। तो ये जो है अपना आंसर है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको जो है इस क्वेश्चन का सोल्यूशन बहुत ही अच्छा समझ में आया होगा। तो अभी के लिए इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।